बनाने स्वर्गीय नहीं सांसारिक निवेश। यीशु मसीह प्रोत्साहित अपने चेलों के लिए अपने संसाधनों का निवेश करने की दिशा में स्वर्ग में आदेश लेने के लिए अनंत लाभ भगवान से। डॉट यीशु मसीह प्रोत्साहित अपने चेलों के लिए अपने संसाधनों का निवेश करने की दिशा में स्वर्ग में आदेश लेने के लिए अनंत लाभ भगवान से। मसीह सुनाई एक कहानी को पुष्ट करने के लिए अपनी बात की और कहा कि जमीन की एक निश्चित अमीर आदमी मिले प्लेंटिफुल्ली, और उसने सोचा खुद के भीतर कहा, मैं क्या करूं, क्योंकि मैं कोई जगह नहीं है स्टोर करने के लिए मेरे फसलों। तो उन्होंने कहा, मैं यह करना होगा, मैं जाएगा मेरे बांस और निर्माण अधिक से अधिक, और वहां मैं दुकान में मेरे सभी फसलों और मेरा माल, और मुझे कहना होगा करने के लिए मेरी आत्मा, आत्मा आप कई वस्तुओं रखी कई वर्षों के लिए, अपने आराम ले, खाने पीने और हो सकता है मगन, लेकिन भगवान ने उसे करने के लिए कहा, मूर्ख, इस रात अपनी आत्मा आपकी आवश्यकता होगी तो किसका करेंगे? उन चीजों में हो सकता है जो आप प्रदान की है तो है वह देता है जो खजाना के लिए खुद को और अमीर नहीं है भगवान की ओर। लूका बारह सोलह इक्कीस डॉट सबक एक व्यक्ति है जो केवल सांसारिक सचेत और निवेश कुछ भी नहीं स्वर्ग की ओर काटेगा आपा शून्य पर परमेश्वर के अंतिम न्याय के दिन। सांसारिक धन कर रहे हैं अस्थाई, वे कर रहे हैं मतलब के लिए मौजूद हैं, संक्षेप में और बाद में गायब हो जाते हैं। एक व्यक्ति समृद्ध है जो आज मर सकते हैं गरीब कल, यहाँ तक कि अगर वह मर जाता है के साथ धन और पत्तियों धन के लिए उसकी उसके वंशज हैं, वे नहीं हो सकता है तो समझदारी को बनाए रखने के लिए उन्हें। हालांकि जो भी एक व्यक्ति बोना स्वर्ग की ओर गायब नहीं होगा, लेकिन यह हमेशा के लिए पिछले जाएगा। कुछ भी संरक्षित स्वर्ग में होने का मतलब है स्वचालित रूप से संरक्षित सदा। इस बीच कुछ भी करने के लिए कहा जा सकता स्वर्गीय निवेश करना चाहिए बिंदु से लोगों का ध्यान करने के लिए भगवान लाने और उसे महिमा। अगर हम कर रहे हैं करने के लिए विश्लेषण कुछ प्रयास कर रहे हैं कि स्वर्गीय योग्य एक ईसाई कौन परवाह करता है और प्रार्थना के लिए अन्य लोगों को प्राप्त होगा एक जांच चिन्ह प्राप्त करने के लिए स्वर्गीय इनाम भी एक ईसाई की ओर जाता है जो अन्य लोगों के लिए मसीह प्राप्त होगा एक जांच चिन्ह। इसलिए भगवान के सभी बच्चों को कहा जाता है का प्रतिनिधित्व करने के लिए मसीह के अच्छी तरह से और भी पृथ्वी पर अपना सर्वश्रेष्ठ योगदान प्रयासों की दिशा में पॉपुलेशन भगवान की किंगडम।
इतना है कि वे प्राप्त कर सकते हैं भगवान के ईमानदार और अथाह स्वर्गीय लाभ। डॉट प्रार्थना। प्रिय भगवान, कृपया मेरी मदद हो सकता है स्वर्गीय सचेत और अपने संसाधनों का निवेश स्वर्ग की ओर जहां वहां होगा कोई भ्रष्टाचार नहीं। मुझे में फंड्स सांसारिक मामलों और पर्स के रूप में उन्हें कर रहे हैं, अगर वे मेरी ही लक्ष्यों को हासिल करना होगा। मुझे सशक्त निवेश करने के लिए अपने वित्त, सामग्री, दान गतिविधियों की दिशा में अपने राज्य मुझे आपका प्रतिनिधित्व करते हैं, पर अच्छी तरह से पृथ्वी योग्य होना करने के लिए अपने ईमानदार स्वर्गीय लाभ। चलो अपने पवित्र आत्मा मुझे गाइड सब बातों में इतना है कि मैं समृद्ध कर सकते हैं के लिए मैं यीशु मसीह के नाम से मैं अनुरोध करता है। आमीन।